नमस्कार बच्चों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel o2ndigitaleducation पे। मैं विशाल भाटी लेके आया हूँ क्लास सेवेंथ की साइंस चैप्टर नंबर फोर, जिसका नाम है एसिड बेस एंड सॉल्ट। आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे स्टार्टिंग में स्टार्ट करेंगे हम एसिड से कि व्हाट इज एसिड, एसिड होते क्या है। ठीक है, अगर मैं एसिड की बात करूं तो एसिड क्या होते हैं, तो बेसिकली सबसे पहली प्रॉपर्टी जो आती है कि जो भी सब्सटेंसेस कैसे होते हैं, सोर, सोर इन टेस्ट। ठीक है, सोर इन टेस्ट का मतलब खट्टा। ठीक है, स्वाद में कैसे लगे हमको, खट्टे लगे, उनको हम क्या बोलते हैं, एसिड्स बोलते हैं। पहली चीज। सेकंड है हमारे पास कि जिनको अगर हम छुए, मतलब टच करें किसी भी एसिड को, किसी भी सब्सटेंस को, और उन्हें छूने के बाद क्या लगे, नॉन स्लीपी या फिर नॉन सोपी जिसे हम बोल सकते हैं, तो उनको भी हम क्या बोलेंगे, एसिड्स बोलेंगे। ठीक है, नॉन सोपी, ठीक है, इन टच, उनको भी क्या बोलेंगे हम, एसिड्स बोलेंगे। ठीक है, इसके बाद आता है, अब एसिड्स की बात हो रही है, ठीक है, तो एसिड्स क्या होंगे, हमने देख लिया कि ये होंगे खट्टे। ठीक है, दूसरा नॉन सोपी इन टेस्ट। अब अगर मैं बात करूं साइंस या chemistry की लैंग्वेज में, तो chemistry की लैंग्वेज में क्या है, कुछ ऐसे आयंस होते हैं, आयंस मतलब कि जब उनको डिसॉल्व करा जाता है किसी भी लिक्विड में, किसी सब्सटेंस को जब डिसॉल्व किया जाता है किसी भी लिक्विड में, तो वो क्या है, कुछ अलग तरीके के आयंस, मतलब कुछ अलग तरीके के सब्सटेंस में ब्रेक होते हैं जो हेल्प करते हैं इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करने में। क्या करने में, इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करने में। तो हम क्या बोलेंगे, एसिड क्या है, एसिडिक सॉल्यूशन। इनके जो सॉल्यूशन होंगे एसिडिक सॉल्यूशन, वो क्या करेंगे, कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी, कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी। ठीक है, और एक पॉइंट और आता है हमारे पास कि एसिड्स क्या होते हैं, gives H plus ion, gives H plus ions when dissolve in water, when dissolve in water. Clear है, तो ये थी हमारे पास एसिड्स की प्रॉपर्टीज। ठीक है, अब आगे चलते हैं। आगे आता है एसिड्स रिएक्ट विद मेटल। ठीक है, कि एसिड्स को हम किसी भी मेटल से रिएक्ट कराते हैं तो वो क्या फॉर्म कर देते हैं। देखिए एक्चुअली लैब्स में भी हमने देखा होगा कि जो हमारे एसिड्स होते हैं वो किस में है, ग्लास के इस तरीके के, ठीक है, बॉटल्स में क्या है, बंद रहते हैं, ग्लास बॉटल्स में क्या है, बंद रहते हैं। अब इनका रीजन क्या है कि इनको ग्लास बॉटल्स में ही हम रखते हैं, ये है इसमें एसिड, ठीक है। देखिए क्या रीजन होता है, अगर हम किसी भी एसिड को किसी मेटल के फ्लास्क में या गिला उसमें बॉटल में रखें तो उस कंडीशन में वो क्या है, उससे रिएक्ट कर जाएगा और रिएक्ट करने के बाद कुछ नया सब्सटेंस बन जाएगा। इसकी वजह से ही हम उसको अवॉइड करते हैं किसी भी मेटेलिक बॉटल में रखने से, ठीक है। तो हम अगर किसी भी मेटल को एसिड के साथ मिलाएँ, ठीक है, या फिर किसी भी बॉटल में, जो बॉटल किसकी बनी हुई है, किसी भी मेटल की बनी हुई है, उसमें एसिड को रखें, ठीक है, तो इससे होगा क्या, इससे फॉर्म होगा सॉल्ट, ठीक है, salt plus H two gas, hydrogen gas release होगी वहां पे, ठीक है। तो अगर मैंने मान लिया ये बॉटल क्या है, मेटल की बॉटल है, और इसमें मैंने क्या कर दिया, प्लेस एसिड को प्लेस कर दिया, तो ये एसिड क्या है, इस बॉटल के साथ रिएक्ट कर जाएगा, ठीक है, और रिएक्ट करके क्या बना लेगा, रिएक्ट करके बना लेगा सॉल्ट, और हाइड्रोजन गैस क्या है, रिलीज होगी बाहर, इस तरीके से हाइड्रोजन गैस। एग्जाम्पल देते हैं, मैग्नीशियम, ठीक है, एक मेटल है, मैग्नीशियम को मैंने किसी एसिड से, एसिड कौन सा ले लिया मैंने, एच सी एल एसिड ले लिया, ठीक है, एच सी एल के साथ रिएक्ट कराया तो उसने क्या बना दिया, M G C L two, M G C L two, ये क्या है, मैग्नीशियम क्लोराइड, ठीक है, ये एक तरीके का सॉल्ट होता है, क्या नाम है इसका, मैग्नीशियम क्लोराइड, मैग्नीशियम क्लोराइड, ठीक है। और इसके बाद कुछ और चीज भी रिलीज होगी, हाइड्रोजन, ठीक है, ये एक गैस है जो रिलीज होगी, हाइड्रोजन गैस। तो ये रीजन होता है कि किसी भी एसिड को हम किसी गिलास के बॉटल में ही प्लेस करेंगे, ना कि किसी मेटल के बॉटल में प्लेस करेंगे, क्योंकि वो गिलास के साथ रिएक्ट नहीं करता है, ठीक है। तो ये हो गया एसिड जब रिएक्ट करता है मेटल से तो क्या रिलीज करता है, हाइड्रोजन गैस रिलीज करता है। क्लियर है। अब आगे चलते हैं, जो Acids होते हैं हमारे पास, ठीक है, Acids की अगर मैं बात करूं तो Acids होते हैं दो तरीके के, कौन कौन से, एक होता है स्ट्रॉन्ग एसिड, ठीक है, और एक होता है वीक एसिड। स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक एसिड दोनों की प्रॉपर्टी सेम होती है, बस डिफरेंस हमारा जो आता है वो आता है रिएक्टिविटी में, ठीक है। तो स्ट्रॉन्ग एसिड किसी भी चीज से जब रिएक्ट करते हैं तो वो बहुत जल्दी रिएक्ट कर जाते हैं, उनका टाइम ऑफ रिएक्शन क्या है, बहुत ज्यादा कम है, ठीक है। अगर वीक की बात करूं तो वो टाइम कंज्यूम करके रिएक्ट करते हैं और उनका इंपैक्ट भी क्या होता है, हल्का होता है। तो हम Acids को स्ट्रॉन्ग एसिड इसलिए बोल रहे हैं कि वो जल्दी रिएक्ट कर जाते हैं और उनका इफेक्ट जो होता है वो ज़्यादा होता है, और वीक एसिड इसलिए बोल रहे हैं कि वो कम, मतलब समय ज़्यादा लेते हैं रिएक्ट करने में और उनका जो इंपैक्ट होता है वो भी कम होता है। क्लियर है। तो एसिड, स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक एसिड। अगर मैं बात करूं कि स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक एसिड का किस तरीके से पता चलेगा कि कौन से स्ट्रॉन्ग है कौन से वीक है, तो एक स्केल होता है हमारे पास, एक स्केल होगा इस तरीके से, ठीक है, ठीक है, इसको बोलते हैं पीएच स्केल। क्या नाम है इसका? पीएच स्केल। क्लियर है? पीएच स्केल। इसका पीएच स्केल नाम इसलिए रखा है कि पी का मतलब होता है potence, potence of hydrogen, potence of hydrogen, ठीक है जी। तो पीएच स्केल इसको हम बोलते हैं। इसमें अगर मैं रीडिंग की बात करूं तो रीडिंग कुछ इस तरीके से होती है। यहाँ पे ये है मिड, यहाँ पे नंबरिंग होती है सेवन, ठीक है। इधर जीरो से स्टार्ट होगा, zero one two three four five six seven, seven के बाद eight nine ten eleven twelve thirteen और फोर्टीन, ये आ गया फोर्टीन। क्लियर है? सारे पॉइंट आउट कर दिए हमने इस तरीके से, ठीक है। तो जीरो से कहां तक रीडिंग है हमारे पास? फोर्टीन तक रीडिंग है। अगर मैं बात करूं कि सेवन को क्या नाम दूंगा मैं, तो ये जो सेवन है इसको नाम दूंगा मैं न्यूट्रल। क्या नाम दिया मैंने? न्यूट्रल। तो सेवन क्या है हमारे पास? न्यूट्रल है, ठीक है। सेवन से अगर मैं लेफ्ट की बात करूं तो ये सारे क्या है? Acids हैं। क्या है? Acids है। और सेवन से दूसरी तरफ की बात करूं तो ये सारे हैं हमारे बेस। क्लियर है? तो सेवन से रीडिंग कम होगी पीएच स्केल में तो क्या है? एसिड। सेवन से ज्यादा तो मतलब बेस, ठीक है। अब मैं देखूंगा कि जितना सेवन से दूर होगा उतना ही क्या है वो स्ट्रॉन्ग एसिड बनता हुआ जाएगा। तो ये वाली जो रीडिंग्स है ये क्या बोली जाएंगी मेरे पास? स्ट्रॉन्ग एसिड, ठीक है। और ये नियर बाई सेवन की जो रीडिंग्स है यहाँ की, ये क्या बोली जाएंगी मेरे पास? वीक एसिड, वीक एसिड, ठीक है। सेम कंडीशन बेस के लिए भी होता है। ये वाली रीडिंग्स मुझे प्रोवाइड करेंगी वीक बेस और ये वाली रीडिंग्स मुझे प्रोवाइड करेंगी स्ट्रॉन्ग बेस। क्लियर है? न्यूट्रल से जितना ज्यादा दूर होगा उतना ही स्ट्रॉन्ग वो एसिड माना जाएगा। न्यूट्रल से जितना ज्यादा दूर बेस होगा उतना ही स्ट्रॉन्ग बेस वो माना जाएगा, और न्यूट्रल के जितने पास होगा उसको हम वीक में कंसिडर करेंगे। तो ये था हमारे पास पीएच स्केल। आगे चलते हैं, अब है ऑर्गेनिक Acids, ठीक है। देखिए जो Acids होते हैं उनको हम दो कैटेगरीज में डिवाइड कर देते हैं, ठीक है। दो कैटेगरी कौन सी है? एक है हमारे पास ऑर्गेनिक, एक है हमारे पास इनऑर्गेनिक, ठीक है। ऑर्गेनिक की अगर मैं बात करूं तो वो सारे Acids जो कि हमें कहां से मिलते हैं? प्लांट्स और एनिमल्स से, ठीक है जी, वो सारे, वो सारे एसिड जो हमें कहां से मिलते हैं, प्लांट्स और एनिमल से, उनको हम क्या बोलते हैं, ऑर्गेनिक Acids। और इसमें कंपलसरी क्या है, उनमें सब में कार्बन होना चाहिए। क्या होना चाहिए, कार्बन। क्लियर है? तो उनको ही हम क्या बोलेंगे, ऑर्गेनिक Acids। क्लियर? फिर आगे आता है कि ऑर्गेनिक Acids के एग्जाम्पल्स क्या क्या है। ऑर्गेनिक एसिड का एग्जाम्पल है सिट्रिक एसिड। हम डेली लाइफ में बहुत सारे फ्रूट्स खाते हैं, वेजिटेबल्स खाते हैं, ठीक है, तो उनमें ही हम क्या है, डेली लाइफ के जो हमारे प्रोडक्ट्स हैं जो हम यूज करते हैं, तो उनमें ही हमें एसिड्स देखने को मिलते हैं। जैसे कि लेमन हम यूज करते हैं, ठीक है, उसमें कौन सा एसिड मिलेगा, सिट्रिक एसिड। ऑरेंज हम यूज करते हैं, खाते हैं, ठीक है, तो इसमें कौन सा एसिड है, सिट्रिक एसिड। फिर आते हैं दूध की बात, दूध में से हम कन्वर्ट कर लेते हैं उसको दही, तो दही में कौन सा एसिड मिलेगा, दही में मिलेगा लैक्टिक एसिड। ठीक है जी, तो lactic acid present in curd. आगे चलते हैं, अब है आंवला और या फिर सिट्रस फ्रूट। ठीक है, आंवला खाया होगा हमने, ठीक है, आंवले में कौन सा एसिड मिलेगा, एस्कॉर्बिक एसिड। ठीक, फिर आता है ग्रेप्स, टेमरिन, ठीक है, या रो मैंगोज, कच्ची आम जिसको बोलते हैं हम, ठीक है, इनमें कौन सा मिलता है एसिड, टार्ट्रिक एसिड। कौन सा एसिड, टार्ट्रिक एसिड इनमें मिलता है। फिर आता है हमारे पास विनेगर, जिसको हम बोलते हैं हम सिरका, ठीक है, इसमें मिलता है एसिडिक एसिड। ठीक है, तो ये कुछ एग्जाम्पल्स थे Acids के जो कि हमारे डेली लाइफ के चीजों में मिलते हैं। ठीक है, हमारे हाउस होल्ड में भी ये चीजें मिल जाती हैं। नेक्स्ट चलते हैं, अब है मिनरल एसिड, इनऑर्गेनिक एसिड जिनको हम बोलते हैं। देखिए मिनरल एसिड नाम देना इनका इसलिए है कि हमें ये एसिड जो है ये कहां से मिलेंगे, अर्थ के, अर्थ से मिले हुए मिनरल से हम इनको फॉर्म करेंगे। अब इनको हम फॉर्म कहां कर सकते हैं, लैब्स में फॉर्म कर सकते हैं। ठीक है, तो इसलिए इनका नाम क्या आ गया, मिनरल Acids। और इनऑर्गेनिक इनको इसलिए बोल रहे हैं कि इनमें कार्बन नहीं होता। ठीक है जी, तो इसलिए इनको क्या है, इनऑर्गेनिक एसिड भी हम बोल रहे हैं। ठीक है, एग्जाम्पल्स की बात करूं तो इनऑर्गेनिक के एग्जाम्पल्स जो है वो कैसे आएंगे, H C L, H two S O four, H N O, ठीक है, ई टी सी। ठीक है, इसको बोलते हैं हाइड्रोक्लोरिक एसिड, इसको बोलते हैं हम सल्फ्यूरिक एसिड, इसको नाइट्रिक एसिड। ठीक है, ये सारे एग्जांपल्स किसके, हमारे मिनरल Acids के एग्जांपल है। मिनरल्स एसिड कहां से मिलेंगे हमें, अर्थ से मिलेंगे, अर्थ से मिले हुए मिनरल से हम इनको फॉर्म करते हैं। क्लियर, तो इन, इसलिए इनका नाम भी क्या है, मिनरल एसिड है। नेक्स्ट चलते हैं।
डाइल्यूट एंड कंसंट्रेटेड एसिड, देखिए दो तरीके के एसिड हमको देखने को मिलेंगे, ठीक है, या तो होंगे डाइल्यूटेड या फिर होंगे कंसंट्रेटेड। अब ये क्या चीज़ है जो डिसाइड करेगी कि कौन से डाइल्यूटेड है या कौन से कंसंट्रेटेड है, ठीक है। तो अमाउंट ऑफ, अमाउंट ऑफ, ठीक है, क्या बोल देंगे हम, सॉल्वेंट, और सॉल्वेंट में ले लो वाटर। देखिए एक सॉल्यूशन में देखूँगा, ठीक है जी, इसमें क्या है, ये मैंने पानी ले लिया, ठीक है, और इसमें मैंने क्या करा, एसिड डाला। एसिड कितना डाला, मान लो ये रहा, ठीक है। देखिए लिक्विड की बात करूं, मान लो वन लीटर ऑफ वाटर मैंने यूज कर लिया इस फ्लास्क में, ठीक है। अगर मैं एसिड की बात करूं तो मान लो कोई, अ, फिफ्टी एम एल ऑफ एसिड, ठीक है, मैंने यूज किया। तो amount of acid is less और अमाउंट ऑफ वाटर या फिर amount of solvent is more. तो इसको मैं क्या बोलूंगा, इसको बोलूंगा मैं कौन सा एसिड, इसको बोलूंगा मैं डाइल्यूटेड एसिड। कौन सा है, डाइल्यूटेड एसिड। क्लियर है, ये आगे डाइल्यूटेड एसिड, ठीक है। फिर बात करूंगा मैं कंसंट्रेटेड की, तो इसमें भी सेम कंडीशन, ये देखिए, ठीक है। तो अगर मैं डायग्राम से भी देखूं तो मैं कंपेयर कर सकता हूं कि यहाँ पे एसिड क्या है, कम है, एसिड का अमाउंट कम है, यहाँ पे एसिड का अमाउंट क्या है, ज़्यादा है। यहाँ लिक्विड जो सॉल्वेंट मैंने यूज़ किया है उसका अमाउंट कैसा है, ज़्यादा है, यहाँ जो सॉल्वेंट है उसका अमाउंट कम है, ठीक है। तो इस कंडीशन में ये एग्जाम्पल मैंने ले लिया कि इसमें है फाइव एम एल, फाइव लीटर मान लो, फाइव लीटर ऑफ एसिड, ठीक है। और अगर मैं लिक्विड की बात करूं तो सॉल्वेंट जो है, तो सॉल्वेंट का कुछ अमाउंट मान लो, मान लो five hundred M L of solvent, जो कि वाटर वगैरह कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो अगर मैं कंपेयर करूं तो यहाँ पे क्या है, एसिड का अमाउंट ज़्यादा है और जो सॉल्वेंट है उसका अमाउंट कम है। तो इस कंडीशन को क्या बोलूंगा मैं, कंसंट्रेटेड, कंसंट्रेटेड एसिड, ठीक है जी। तो ये आ गया मेरे पास डाइल्यूट एसिड और ये आ गया मेरे पास कंसंट्रेटेड एसिड। तो ये है इनमें डिफरेंस। अब देखेंगे हम यूजेस ऑफ एसिड, ठीक है, कि हम कहां कहां यूज कर सकते हैं एसिड्स को। देखिए पहला है हमारे पास HCl, ठीक है। तो HCl की अगर मैं बात करूं तो HCl मैं कहां पे यूज कर सकता हूं? देखिए पहला तो किसी भी रस्ट को रिमूव करने के लिए HCl use कर सकता हूं, ठीक है। दूसरा प्रोडक्शन ऑफ PVC, PVC को प्रोड्यूस करने के लिए मैं क्या यूज कर सकता हूं? HCl use कर सकता हूं, ठीक है। अगला आता है हमारे पास H2SO4, ठीक है, सल्फ्यूरिक एसिड। इसको मैं बैटरीज में यूज करूंगा, कहां पे? इन्वर्टर की या फिर कार की जो बैटरीज होती है उसमें जो एसिड फिल करा जाता है उसी को हम क्या बोलते हैं, H2SO4 या सल्फ्यूरिक एसिड, ठीक है। इससे आगे मैन्युफैक्चरिंग ऑफ फर्टिलाइजर्स, जो फर्टिलाइजर्स मैन्युफैक्चर किए जाते हैं उसमें भी इसका यूज होता है। फिर आगे है हमारे पास कुछ मेडिसिन्स, डिटर्जेंट या फिर डाइज, इनमें भी हम यूज करते हैं किसका, H2SO4 का। नेक्स्ट है हमारे पास एसिटिक एसिड। तो सबसे पहली चीज तो यह है कि विनेगर में मिलता है, ठीक है। उसके बाद मैन्युफैक्चर ऑफ रबर, रबर को बनाने के लिए भी क्या यूज करेंगे हम, एसिटिक एसिड, या फिर प्लास्टिक को बनाने के लिए भी क्या यूज करेंगे, एसिटिक एसिड। अगला आता है हमारे पास नाइट्रिक एसिड, ठीक है। तो नाइट्रिक एसिड यूज होगा एक तो फर्टिलाइजर्स को प्रोड्यूस करने के लिए, दूसरा क्लीनिंग एजेंट, क्लीनिंग एजेंट जो सफाई करने के लिए प्रोडक्ट्स बनाए जाते हैं उनमें भी हम क्या यूज करेंगे, नाइट्रिक एसिड यूज करेंगे, ठीक है। और रॉकेट फ्यूल, ठीक है, रॉकेट फ्यूल जब बनाया जाता है तो उसमें भी नाइट्रिक एसिड यूज होती है। तो ये थे हमारे पास क्या, एसिड्स के यूज, ठीक है। इनके अगर फॉर्मूले की बात करूं एसिटिक ये नाइट्रिक की, तो ये बनता है HNO3, क्लियर है। ये हमारे पास मिनरल, मिनरल और मिनरल, मिनरल एसिड्स है, ये हमारे पास नेचुरल एसिड है, क्लियर है। तो इसी के साथ हमारा एसिड टॉपिक होता है कंप्लीट। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और कंप्लीट करेंगे हमारे bases और इंडिकेटर्स। तब तक थैंक यू, नमस्कार।